Friends, this is Sumitra here and welcome to Tet Manthan. तो जैसा कि Hindi pedagogy का हम लोग दो लेसन्स को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इस CTET 2020 की सीरीज़ में, तो टू चैप्टर्स हम लोग ने किया है। फर्स्ट जो आपका वीडियो था उसमें हमने Hindi pedagogy का पूरा ऑफिशियल सिलेबस डिस्कस किया था और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग जो है चल रहे हैं। तो आज हमारा लेसन थ्री है और इसको हम लोग टू पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। आज हम पार्ट वन डिस्कस करेंगे लेसन थ्री का और कल हम लोग इसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। So let's start friends. Part one जो है इसका वो क्या है, ये आपका पार्ट वन है। इसमें आपका क्या आता है, भाषा के कार्य। तो जो आपकी भाषा होती है उसके जो मेनली है उसके कार्य क्या होते हैं, क्या उसके फंक्शंस होते हैं, ठीक है। तो समझते हैं थोड़ा इसको। देखिए, भाषा जो होता है वो भावों को अभिव्यक्त करने का एक साधन होता है। मतलब आपके जो भी इमोशंस होते हैं उसको आप किस चीज़ से आपको आप उसको किस चीज़ से अभिव्यक्त करते हैं, भाषा से अभिव्यक्त करते हैं। मनुष्य पशुओं से इसलिए श्रेष्ठ है क्योंकि उसके पास अभिव्यक्ति के लिए एक ऐसी भाषा होती है जिसे लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो हमारे अंदर और जो एनिमल्स होते हैं उसके अंदर क्या फ़र्क है, देखिए यही तो फ़र्क है कि हम हमारे पास एक लैंग्वेज है जिससे हम खुद की बात जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं, लोगों को समझा सकते हैं, दूसरों की बातों को हम समझ सकते हैं। एक भाषा है जिससे कि हम लोग क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं, ठीक है। भाषा दो प्रकार की होती है, अनौपचारिक भाषा और औपचारिक भाषा। जैसे कि लास्ट चैप्टर में हमने देखा था अनौपचारिक भाषा यानी कि जिसको हम क्या करते हैं, अर्जन करते हैं, एक्वायर करते हैं अपने एनवायरनमेंट से, ठीक है। औपचारिक भाषा क्या होती है, फॉर्मल जो लैंग्वेज होती है जिसको कि हम क्या करते हैं, लर्निंग करते हैं, जिसको हम सीखते हैं, उसके व्याकरण को समझते हैं, उसकी सारी जो चीज़ें हैं उसको हम सीखते हैं, ठीक है। अब एक होती है राजभाषा। राजभाषा क्या होती है, सरकारी कामकाज के लिए प्रयुक्त भाषा को हम क्या कहते हैं, राजभाषा कहते हैं, ठीक है। इसी तरह मातृभाषा, घर परिवार की भाषा को क्या कहा जाता है आपको, मातृभाषा कहा जाता है, जो कि आपकी फैमिली की लैंग्वेज है उसको क्या कहते हैं हम, मातृभाषा यानी कि मदर टंग कहा जाता है उसको, ठीक है। नेक्स्ट आप चलते हैं भाषा के कार्य क्या क्या हैं। अब भाषा के क्या कार्य हैं देखते हैं। तो भाषा का पहला कार्य क्या है, इच्छाओं और आवश्यकताओं की संतुष्टि, यानी कि satisfaction of needs and desire. कैसे देखिए, आपकी कोई भी अगर इच्छा होती है, एक भाषा से क्या होता है, व्यक्ति जो होता है वो अपनी आवश्यकताओं को, अपनी इच्छा को, आपकी कोई पीड़ा हुई, आपका मनोभाव जो भी होगा वो आप किसके थ्रू आप जो है एक्सप्रेस करेंगे, किसके थ्रू बताएंगे, लैंग्वेज के थ्रू ही तो बताएंगे ना। अगर एज अ स्टूडेंट भी अगर आपको कोई नीड है तो आप अपने टीचर को किस तरीके से समझाएंगे, लैंग्वेज के थ्रू समझाएंगे। तो ये हमारा क्या होता है, satisfaction of needs and desire भाषा का एक कार्य होता है। विचारों के आदान प्रदान का महत्वपूर्ण साधन है। Convenient source of exchange of thoughts, मतलब कि हमारे थॉट्स को एक्सचेंज करने का, हमारे विचारों को आपस में आदान प्रदान करने का ये एक महत्वपूर्ण साधन है भाषा। सामाजिक संबंध के लिए आवश्यक है, फॉर सोशल रिलेशनशिप। अब सामाजिक संबंध के लिए कैसे आवश्यक है, तो देखिए सोसाइटी में क्या होता है, हमारे जो रिलेशंस होते हैं सोसाइटी के साथ में, वो किससे बनते हैं आपके, जो आप एक अच्छी भाषा का इस्तेमाल करते हैं, एक अच्छी कम्युनिकेशन आपके साथ होती है, आपकी एक अच्छा इंटरेक्शन होता है आपका सोशल एनवायरनमेंट के साथ में, तो उससे क्या होते हैं आपके सोशल रिलेशनशिप जो होते हैं, आपके सामाजिक संबंध जो होते हैं वो बेहतर बनते हैं। जैसा कि आप किसी इंसान के बारे में सुनते होंगे कि वो इंसान जो है ना वो मतलब भाषा का बहुत अच्छा है, वो मतलब बोली का बहुत अच्छा है। तो बोली का अच्छा मतलब क्या होता है कि वो एक अच्छी भाषा का यूज़ करता है, जिससे कि उसका जो है समाज के साथ में एक अच्छा संबंध, एक अच्छा इंटरेक्शन बनता है। ठीक है, ज्ञान प्राप्ति के प्रमुख साधन के रूप में, इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ नॉलेज। तो लैंग्वेज जो होता है वो क्या होता है आपका ज्ञान प्राप्ति का, यानी कि आपका जो नॉलेज गेन करने के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सोर्स है। अगर भाषा नहीं होगी तो आप किसी भी चीज़ की नॉलेज जो है वो कैसे लेंगे? विदाउट लैंग्वेज हम लोग जो है किसी चीज़ की ज्ञान को हम लोग नहीं ले सकते हैं। उसी तरीके से अगर हम एक एज ए टीचर इसको देखें तो अगर कोई लैंग्वेज ही नहीं होगी तो एक एक स्टूडेंट और टीचर का जो थॉट्स का जो आपका एक्सचेंज होगा वो किस तरीके से होगा, वो तो संभव नहीं है। अगर कोई लैंग्वेज नहीं होगी तो आप किस तरीके से स्टूडेंट को अपनी बात को समझाएंगे, स्टूडेंट की बात को किस तरीके से आप समझ पाएंगे, नॉलेज का जो आदान प्रदान होता है वो किस तरीके से होगा। इसी तरीके से हमारे जो पेरेंट्स होते हैं, हमें कुछ चीज़ें जो पीढ़ी दर पीढ़ी हमें जो है समझाई जाती हैं अगर, तो किसके थ्रू, वो भाषा के थ्रू हमें समझाई जाती हैं। तो क्या हो गया, ज्ञान प्राप्ति के प्रमुख साधन के रूप में भाषा जो है वो कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका संस्कृति एवं समाज का विकास करने में सहायक होती है जो भाषा हमारी होती है। ठीक है, helpful in development of culture and tradition. तो जो हमारी संस्कृति होती है, हमारा समाज होता है, हमारी सभ्यता होती है, उसको भाषा जो होती है वो एक बहुत बड़ा आधार प्रदान करती है। ठीक है, कोई भी भाषा जो होती है वो अपनी, अपने आप में ही अपनी संस्कृति को संजोए रखती है। कि देखिए हमारे हमारे यहाँ पर जो है क्या कल्चर है, क्या ट्रेडिशन है, ये हमें किसके थ्रू पता चलता है, हमारी लैंग्वेज के थ्रू पता चलता है। अगर कोई लैंग्वेज ही ना हो तो हमें कैसे पता चलेगा कि क्या हमारी संस्कृति है, क्या हमारी सभ्यता है। तो भाषा जो होती है वो हमारी सभ्यता से, हमारी संस्कृति से हमारा क्या है परिचय करवाती है, उसका विकास करने में, उसको डेवलपमेंट करने में हमारी जो है सहायता करती है। व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक, यानी हेल्पफुल इन पर्सनालिटी डेवलपमेंट। अब क्या होता है, एक व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है वो क्या होता है लैंग्वेज से। अगर एक व्यक्ति की आप देखते हैं, अगर आप किसी से मिलते हैं एज अ पर्सन, तो अगर उसकी एक भाषा में बहुत अच्छी पकड़ है तो आप उससे क्या होगा, उसके पर्सनैलिटी में उसको, उसकी पर्सनैलिटी में, उसके व्यक्तित्व में चार चांद लग जाते हैं। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप एक टीचर हैं और अगर आपकी जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, उस पर आपकी बहुत अच्छी पकड़ है, तो वो आपके व्यक्तित्व को निखारती है, एक अच्छा टीचर बनाती है आपको स्टूडेंट्स के साथ में इंटरेक्शन करने के लिए, और उनको सिखाने के लिए, ठीक है। सामाजिक मूल्यांकन के लिए महत्व, इम्पॉर्टेंट इन सोशल इवैल्यूएशन। अब सामाजिक मूल्यांकन के लिए कैसे महत्व है? अब देखिए, कोई भी बच्चा होता है वो किस तरीके से बात करता है, कैसे वो क्या करता है, आ, समाज के लोगों के साथ में किस तरह का व्यवहार करता है, कैसे बोलता है, कैसे आ, किसी के प्रश्नों का उत्तर देता है, कैसे उसको रिस्पॉन्स करता है, ये सब चीज़ें कहाँ से पता चलती है आपको? भाषा से पता चलती है, किस तरीके की लैंग्वेज वो यूज़ करता है। तो उससे क्या होता है, आप उसका एक सामाजिक मूल्यांकन कर सकते हैं कि वो किस तरह का इंसान है, ठीक है। शैक्षणिक उपलब्धि के लिए आवश्यक है, इम्पॉर्टेंट इन एजुकेशन अचीवमेंट। अब देखिए, एजुकेशन अचीवमेंट के लिए भाषा का होना कितना ज़रूरी है। देखिए, अगर एक बच्चे की भाषा पर एक बहुत अच्छी पकड़ है, भाषा के अगर उसका भाषा का जो नॉलेज है वो अगर उसकी स्ट्रॉन्ग है, तो उसको एजुकेशन में आपको क्या है, कुछ उपलब्धियाँ मिलेंगी आपको। जहाँ भी आपको मौका मिलेगा वहाँ पे आप अपने इंटेलिजेंस को आप उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, क्योंकि जो लैंग्वेज होती है ना वो डायरेक्टली आपके कॉग्निटिव डेवलपमेंट से, आपके जो बुद्धि का विकास होता है उससे जुड़ी हुई होती है। तो अगर आपकी भाषा जो अच्छी है तो आपको क्या होगा, शैक्षणिक जो अवसर होते हैं वो आपको ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, भाषा शिक्षक के रूप में आपके क्या कार्य हो सकते हैं। ये तो हुए भाषा के कार्य हमारे जीवन में। अब अगर आप एक लैंग्वेज के टीचर हैं तो आपके क्या कार्य होते हैं, किस तरीके से काम करना होता है। भाषा की कक्षा में अध्यापक की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि एक टीचर की भूमिका भाषा की कक्षा में ऑब्वियसली महत्वपूर्ण होती है। भाषा की कक्षा को रोचक बनाने में उसका खुद का अध्ययन और अनुभव मददगार होता है। यानी उनका जो खुद का अध्ययन होता है, यानी उनकी जो खुद की स्टडी है लैंग्वेज की और उनका खुद का एक्सपीरियंस जो होता है लैंग्वेज को, जो आज तक उन्होंने सीखा है, जो अध्ययन किया है, अनुभव किया है, वो भाषा की शिक्षा को क्या है, इंटरेस्टिंग बना सकती है। क्योंकि देखिए, अगर किताबी ज्ञान होगा सिर्फ तो क्या होगा, आपकी जो पढ़ाई होगी वो नीरस हो जाएगी बिल्कुल। लेकिन अगर एज अ टीचर आपको खुद को जो है एक स्टडी होगी, आपकी खुद का एक्सपीरियंस होगा लैंग्वेज को लेकर के, समझ होगी, तो आप क्या करेंगे, उसको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से अपने बच्चे को पढ़ा सकते हैं, ठीक है। उसे इस संबंध में जितनी जानकारी होगी वो खुद नई चीज़ों को सीखने और संदर्भ के साथ भाषा को जोड़ते हुए बच्चों के सामने रख सकेगा, बच्चों को सीखने में उतनी ही आसानी होगी। कहना क्या मतलब है कि एज अ टीचर आपको जितनी ज़्यादा नॉलेज होगी तो आप क्या करेंगे, नई चीज़ों को सीखने में और उसको क्या है प्रैक्टिकली आपकी लाइफ में जोड़ने में और भाषा को उसके साथ में आ, उसको क्या करेंगे आप जोड़ते हुए बच्चों को समझा सकेंगे और बच्चों को क्या होगा, उससे सीखने में आसानी होगी, ठीक है। भाषा शिक्षक को कक्षा और कक्षा के बाहर बच्चों को भाषा प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना। अब भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए, सिर्फ ये नहीं है कि जब लैंग्वेज की क्लास चल रही है, क्लास में आप पढ़ा रहे हैं, उस वक्त ही आपको लैंग्वेज पर ध्यान देना चाहिए, उसके बाद में बच्चे क्लास में बाहर जा कर के जैसे मर्जी भाषा का इस्तेमाल करें आपको फ़र्क ना पड़े, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो बच्चों को क्या है, कक्षा के बाहर भी भाषा प्रयोग करने के लिए आपको उनको जो है एंकरेज करना चाहिए, ठीक है। भाषा शिक्षण में शिक्षक को समग्रतावादी दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। अब समग्रतावादी दृष्टिकोण क्या है आपका, इसको हम कहते हैं होल लैंग्वेज अप्रोच, यानी कि भाषा को आप सिर्फ एक भाषा की तरह मत लीजिए कि कुछ इसके व्याकरण के नियम हैं वो पढ़ा दिए, कुछ वाक्य पढ़ा दिए, कुछ शब्द पढ़ा दिए और भाषा हो गया। भाषा को आप एक बहुत ही आ, मतलब कहते हैं ना वास्ट तरीके से, वाइड तरीके से आप इसको समझ सकते हैं, क्योंकि आपने जैसे कि देखा कि हमारी संस्कृति, हमारा समाज, सब कुछ एक तरह से भाषा में समाहित होता है। तो जो भाषा का दृष्टिकोण होता है एक शिक्षक का, वो बहुत ही समग्र होना चाहिए, बहुत ही विशाल होना चाहिए। मतलब सिर्फ और सिर्फ नियम कानून और जो भाषा के जो सीखने का एक फ़िक्स तरीका है वो नहीं होना चाहिए। उससे क्या होगा, आपका जो शिक्षण होगा भाषा का वो बहुत ज़्यादा आपका क्या होगा, बोरिंग होगा, उसको बच्चे जो है उतनी अच्छी तरीके से आपका नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। शिक्षक की स्वयं की भाषा प्रयोग की कुशलता बच्चों की भाषा प्रयोग के लिए आदर्श प्रस्तुत करती है। तो एज ए टीचर आप जो है, जो आपकी लैंग्वेज है उसको किस तरीके से आप प्रयोग करते हैं, उसमें आपकी कितनी कुशलता है, यानी कि कितनी आपकी एफिशिएंसी है, वो आपकी बच्चों की भाषा प्रयोग के लिए आदर्श प्रस्तुत करती है, यानी कि एक एग्जाम्पल रखती है उनके सामने। एक अगर एक, एक टीचर की भाषा खुद की अगर अशुद्ध होगी, अगर हम किसी चीज़ का गलत प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो बच्चा उसको क्या करेगा, गलत ही सीखेगा। तो बच्चे के लिए आपकी जो भाषा होती है वो एक आदर्श के रूप में होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं भाषा विकास को प्रभावित करने वाले कारक। अब जो हमारा भाषा का विकास होता है उसको कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपके प्रभावित करते हैं, जो उसको अफेक्ट करते हैं। तो वो कौन से फैक्टर्स होते हैं? पहला फैक्टर होता है हमारा जो स्वास्थ्य होता है, यानी जो हमारी हेल्थ होती है वो भाषा को प्रभावित करती है। कैसे करती है देखिए, बच्चों का हेल्थ अच्छा होता है, हेल्थ मतलब कि जिनका क्या होगा आपका आ, हर तरीके से डेवलपमेंट अच्छा होगा, कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो गया, जो बुद्धि का विकास हो गया, तो वो हर तरीके से क्या होंगे, स्वस्थ होंगे अगर, तो उनकी जो लैंग्वेज का डेवलपमेंट है वो बहुत अच्छे तरीके से होगा। क्योंकि जो एक स्वस्थ बोलते हैं ना, जो एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ मन वास करता है, तो स्वस्थ अगर बच्चा होगा तो क्या होगा, वो सोशली बहुत अच्छे से इंटरेक्शन कर पाएगा। अगर वो क्लास में जाता है तो सबके साथ में इंटरेक्शन कर पाएगा, टीचर के साथ में इंटरेक्शन कर पाएगा, तो ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें जो है आप उसके लैंग्वेज डेवलपमेंट में उसको हेल्प करेंगी। उसके बाद आता है दूसरा फैक्टर आपकी बुद्धि। तो बुद्धि जो होती है, जो इंटेलिजेंस होती है, वो हमारी बहुत बड़ा फैक्टर है हर एक चीज़ को सीखने में। तो ये भाषा को सीखने के मामले में भी आपका जो बुद्धि होती है वो आपको प्रभावित करती है। जो कम बुद्धि वाले छात्र होते हैं थोड़े से, जैसे कि हम लोग CDP में पढ़ेंगे इसको आगे कि इंटेलिजेंस भी जो होती है इसमें भी आपका क्या होता है, कुछ आपके बहुत ही प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं जिनके जो बुद्धि लब्धि जो होती है काफ़ी ऊंचे लेवल की होती है, कुछ थोड़ा सा कम चीज़ों को समझ पाते हैं। तो इससे क्या होता है, आपकी भाषा जो विकास की जो ये आपकी भाषा के विकास को प्रभावित करता है ये फैक्टर। सामाजिक आर्थिक स्थिति, यानी बच्चे की जो समाज में स्थिति है, मतलब वो किस तरीके के समाज में रह रहा है, किस तरीके का उसको एनवायरनमेंट मिल रहा है, वो भी उसकी भाषा को जो है प्रभावित करता है। अगर एक बच्चे को भाषा के लिए, अगर एक बच्चे को एक समृद्ध भाषा, भाषिक परिवेश मिलता है तो वो उसकी भाषा का जो विकास होगा वो बहुत अच्छा होगा, और वहीं उसको अगर एक भाषा के लिए अच्छा परिवेश नहीं मिलता है तो उसकी भाषा का विकास जो है वो ठीक से नहीं हो पाएगा। लिंगीय भिन्नता, अब जेंडर डिफरेंसेस भी होते हैं लैंग्वेज के मामले में। ऐसा मतलब माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि जो जो गर्ल्स होती हैं वो बॉयज़ के मुकाबले में ज़्यादा जो है स्पष्ट उच्चारण करती है। ऐसा हर एक के मामले में नहीं होता है क्योंकि एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, हमारे अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, लेकिन आ, मतलब ये चीज़ आप एक जेंडर भिन्नता के रूप में इसको ले सकते हैं, ठीक है। परिवार का आकार, तो आपका जो फैमिली का साइज़ होता है वो भी आपकी भाषा का विकास को जो है प्रभावित करता है। जैसे कि अगर आप एक छोटी फैमिली में रहते हैं, जैसे कि जिस जहाँ पे सिर्फ आपके पापा हैं, मम्मी है, बच्चा है, तो क्या होगा, वो कम इंटरेक्शन कर पाएगा, कम थोड़ा सा लैंग्वेज को जो है एक्वायर कर पाएगा। वहीं अगर आप एक जॉइंट फैमिली में रहते हैं जहाँ पे दादा दादी पूरा फैमिली है आपके पास में, तो बच्चे के पास में इंटरेक्शन करने के लिए ज़्यादा ऑप्शंस होंगे, ठीक है, एक्वायर करने के लिए ज़्यादा ऑप्शन होंगे वहाँ पर उसके पास में कि वो अपने दादा के साथ में बात कर रहा है वहाँ से कुछ शब्द सीखेगा, दादी से बात कर रहा है वहाँ से कुछ शब्द सीखेगा। तो जो फैमिली का साइज़ होता है वो भी आपके भाषा के विकास को कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रभावित करता है, ठीक है। तो उसके बाद आती है आपकी मैच्योरिटी। मैच्योरिटी यानी परिपक्वता। तो जो मैच्योरिटी लेवल है वो आपकी लैंग्वेज को क्या है, अफेक्ट करेगा। तो कैसे अफेक्ट करता है, आप एक बात बताइए, आप एक छोटे बच्चे को, आप उसको मतलब एक छोटा बच्चा जो है उसको आप धीरे धीरे करके तो उसको भाषा सिखा सकेंगे ना, जब तक वो मैच्योर नहीं है उसको आप नहीं सिखा सकते। और एक बच्चा है वो भाषा सीख रहा है, अभी उसको ए ब म ये सब बोलना आता है और आप उसको सिखाने लगे ओम भूर भुव स्व, तो कैसे सीखेगा वो? उसका मैच्योरिटी लेवल उसके अंदर इतनी परिपक्वता नहीं है कि वो उस तरीके के वर्ड्स को सीख पाए। तो जो मैच्योरिटी लेवल होता है एक बच्चे का वो भी भाषा को जो है प्रभावित करता है। उसके बाद आता है आपका संवेगात्मक तनाव। तो संवेगात्मक यानी कि इमोशनल स्ट्रेस होता है जो, अगर कोई बच्चा जो है वो स्ट्रेस फील करता है तो वो भी उसकी भाषा के विकास को प्रभावित करेगा। दैट मीन्स क्या हुआ आपका कि जिन बच्चों का जो अपने इमोशंस पर जो है एक एक स्टेबिलिटी नहीं होती है, उनका क्या होता है, भाषा का विकास थोड़ा सा जो है प्रभावित होता है। फिर आता है आपका व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी। अब पर्सनैलिटी क्या है आपका, पर्सनैलिटी वाइज जो बच्चे जो होते हैं, जो आपके जो बहुत ही एक्सप्रेस, जिनका एक्सप्रेसिव जो बिहेवियर होता है, जिनका मतलब कि बहुत ही अच्छे से इंटरेक्शन कर पाते हैं सोसाइटी के साथ में, उनका जो भाषा का विकास होता है वो मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है उन बच्चों के मुकाबले जो कि समाज के साथ में थोड़ा सा कम इंटरेक्शन कर पाते हैं। जैसे कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, यहाँ पर आपने देखा होगा कुछ बच्चे होते हैं जो आपकी सोसाइटी में ईजीली घुल मिल जाते हैं, हर एक से बात कर लेते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि आसानी से हर एक के साथ में घुलते मिलते नहीं हैं, तो उनकी पर्सनैलिटी जो होती है वो लैंग्वेज के डेवलपमेंट में कहीं ना कहीं उनको प्रभावित करती है। ठीक है, प्रशिक्षण विधि, method of evaluation, method of method of evaluation का मतलब क्या होता है आपका कि प्रशिक्षण विधि जो होती है वो भाषा को कैसे प्रभावित करती है। सोचो भाषा के बारे में यदि आपको सिर्फ सैद्धांतिक रूप से शिक्षा दी जाए, ठीक है, और उसको आपको प्रैक्टिकली उसको कैसे यूज़ करना है, व्यवहारिक रूप में उसको यूज़ ना किया जाए, तो उस भाषा में क्या होगा, उस कौशल का जो होगा वो क्या होगा, पर्याप्त तरीके से आपका विकास जो है वो नहीं हो पाएगा। यानी कि जो भी भाषा आपको सिखाई जाती है उसको प्रैक्टिकली यूज़ में लाना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसका इवैल्यूएशन करना ज़रूरी है। द्विभाषावाद यानी कि बाइलिंगुअलिज्म। अब द्विभाषावाद क्या होता है आपका कि जहाँ मतलब कि जहाँ पर बाइलिंगुअलिज्म मिलेगा बच्चे को, जैसे कि अगर आप देखें कि आपका अगर फैमिली में आपका फादर जो है वो इंग्लिश में बात करते हैं और मदर जो है वो हिंदी में बात करती है, तो बच्चा क्या होगा, बच्चा एक्वायर करने के मामले में जो है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि कौन सी भाषा सीखी जाए। ठीक है, ऐसे ही अगर क्या करते हैं हम लोग एक ही घर में, जैसे कि आप देखेंगे तो अगर आप कहीं जैसे कि कोई गाँव में रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होंगे, आपके फैमिली के आधे मेंबर अगर हिंदी बोलते हैं और आधे मेंबर अगर गाँव की जो लैंग्वेज बोलते हैं, तो बच्चा क्या होगा, वो कंफ्यूज होगा कि वो हिंदी सीखे, हिंदी में इस वर्ड को क्या बोलते हैं और इस गाँव की लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, तो दोनों को लेकर के वो थोड़ा सा क्या होगा, उसका कन्फ्यूजन रहेगा। तो बाइलिंगुअलिज्म जो है उसको कहीं ना कहीं उसकी भाषा के विकास में थोड़ा सा उसके लिए उसको अफेक्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग कि क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं, जो कि मैं दो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए हमेशा रखती हूँ, बाकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम आगे करेंगे इसको लेकर के। बच्चों को समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध कराने में कौन सहजता से योगदान दे सकता है, ये आपका CTET 2014 का आया हुआ क्वेश्चन है। तो कक्षा में प्रदर्शित चार्ट योगदान दे सकते हैं, पुस्तकालय में रखी पुस्तकें, भाषा प्रयोगशाला के अभ्यास या स्वयं शिक्षक का भाषा प्रयोग। तो इसका आपको सीधा सा आंसर है कि स्वयं शिक्षक का भाषा प्रयोग जो है वो सहजता से योगदान दे सकता है, यानी शिक्षक जैसी भाषा प्रयोग करेगा उसी तरीके से बच्चों को एक समृद्ध भाषिक परिवेश मिलेगा और वो लैंग्वेज को ईजीली एक्वायर कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। ओ, इसमें मैंने एक ही क्वेश्चन रखा है क्या? चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग आगे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। जैसे ही मैं देखती हूँ ये थ्री चैप्टर या फोर चैप्टर कंप्लीट करने के बाद में मैं एक सेशन जो है वो आपका क्वेश्चंस का रखूँगी, जिसमें कि हम इन फोर चैप्टर्स को डिस्कस कर लेंगे क्वेश्चंस के थ्रू। जो हमने फोर चैप्टर्स किए हैं इनसे रिलेटेड सारे मैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस जो है आपसे डिस्कस करूँगी। सो हमारा आज का लेसन थ्री का पार्ट वन हमने आज कंप्लीट किया है। इसको पार्ट टू हम कल करेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी सारी छोटी छोटी पॉइंट्स हैं जो कि एक वीडियो में काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो हम इसको टू पार्ट्स में करेंगे, ठीक है। थैंक यू फ्रेंड्स एंड अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें इसको, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you, keep learning, keep supporting.